हे बच्चों, सबसे पहले all the best to all of you. कल के एग्ज़ाम को फाड़ देना, फोड़ देना। हिंदी का पेपर है, बहुत ही ज़्यादा ईजी आएगा, बहुत ही अच्छे से करके आओगे। I know मतलब टेंथ क्लास में बोर्ड नहीं दे पाए थे, लेकिन इस साल दे रहे हैं तो पहला है। सबसे पहला नर्वसनेस वो होगी कि ये पहला है एग्ज़ाम, बट इट्स ओके। तो मैं बात करूँगा कुछ ऐसे फैक्ट्स की, कुछ ऐसी बातों की जो आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखनी है। सबसे पहली बात, आप कल सोलह तारीख है और कल आपका एग्ज़ाम है हिंदी का। पॉजिटिव वाइब्स के साथ उठिएगा, विदाउट टेंशन। नींद को पूरा करिएगा। ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल नींद को छोड़ दें, रात भर बिल्कुल पढ़ते ही रहें, फिर आपको एग्ज़ाम में नींद आए। नहीं, कम से कम चार या पाँच घंटे की नींद आराम से लो। सुबह उठो मॉर्निंग में, रात को लेट तक पढ़ो। लेकिन कुछ भी अगर रह रहा है जो आपको लगता है कि मार्क्स गेनिंग है, उसको आप पहले कवर करें। किसी का कुछ रह रहा है, कंप्लीट करो, आपस में हेल्प करो, टीचर्स की हेल्प मांगो, सब कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा कि आप जब एग्ज़ाम हॉल में जाएंगे, एग्ज़ाम हॉल में जाने वाले होते हैं तो एक तब डर आता है कि हाँ यार एग्ज़ाम आने वाला है, हम थोड़ा सा मतलब सबके साथ होता है, नर्वसनेस आ जाती है थोड़ी सी। नर्वसनेस आएगी, it's okay, we are human being, इंसान है, आने वाली है, कोई बात नहीं। क्या करना है, सबसे पहली बात भगवान का नाम लो। भाई जिस भी भगवान को मानते हो मानो, है ना, उनका नाम लो अच्छे से, अपने माता पिता का नाम लो, अपने माता पिता को सोचो कि हाँ यार हम जो कर रहे हैं उनके लिए कर रहे हैं बेसिकली। और मेन बात याद रखें कि आपको हिंदी का एग्ज़ाम है तो हिंदी के एग्ज़ाम में आपको टाइम मैनेज करना बहुत ही ज़्यादा दिक्कत देगा, तो आपको कैसे भी ना कैसे करके टाइम मैनेज करना है। सबसे पहली बात, आपको राइटिंग पे फोकस करना है। हिंदी के पेपर में आपको किस पे फोकस करना है, राइटिंग पे। राइटिंग पे फोकस करते करते आप धीरे धीरे करके क्या होगा कि जब एंड वाला टाइम आता है, जो आधा घंटा होगा एंड का, उसमें राइटिंग ऐसी धड़ल्ले से हम मारते हैं और बहुत ही ज़्यादा बेकार हो जाती है राइटिंग। और वही टाइम होता है हमारा ऐसे लिखने का या निबंध लिखने का, है ना, ऐसे या निबंध एक ही बात है। तो वो ऐसे या निबंध लिखने का टाइम होता है हमारे पास, तो और उसी में हम राइटिंग को बेकार कर देते हैं। तो आपको उन चीज़ों को थोड़ा सा मैनेज करना है। आपको टाइम, मतलब जो आपका टाइम होगा ना तीन घंटे पंद्रह मिनट का, आप स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट आपको पढ़ने के लिए मिलेंगे, कोई बात नहीं। आप उस पंद्रह मिनट में से पाँच से सात मिनट के अंदर फटाफट से पेपर पढ़ो, दस मिनट वहाँ से चुराओ। उसके बाद आपको क्या करना है, टाइम इंटरवल्स में बांट देना है, वो आपको पता है, है ना, हमें पता है कि वो कोई सी चीज़ हम कैसे कर सकते हैं बहुत अच्छे से। तो आपको क्या करना है, टाइम इंटरवल में बांट देना है। मतलब कैसे कि अगर तीन घंटे का टाइम है तो आपको, आपके पास जितने भी खंड आए, खंड आए, खंड का आया, खंड जो भी आए आपके पास, तो आपको क्या करना है, जो आपका तीन घंटे हैं उसको आपको पहले ही, मतलब स्टार्टिंग के जो ढाई घंटे हैं उनको बांट लो कि यार मेरे को आधे घंटे के अंदर इतने खंड करने हैं, मेरे को आधे घंटे के अंदर ये करना है, मेरे को आधे घंटे के अंदर ये करना है, फिर मेरे को आधे घंटे के अंदर ये करना है।
वॉच को ले जाओ, हाथ में मत पहनो, सामने रख दो, है ना। वॉच को उतारो, सामने रख दो। वॉच को ऐसे देखने में आपका एक एक सेकंड कीमती है, तो आपको एक एक सेकंड बर्बाद नहीं करना है। दूसरी चीज़, आपने टाइम सबसे पहली बात किसकी थी, टाइम मैनेजमेंट की। उसके बाद दूसरी चीज़ आपको क्या करना है, सबसे पहला टाइम मैनेज हो गया। दूसरी चीज़ आपको, अगर आपको कोई वॉशरूम वगैरह जाना है किसी को, तो पहले ही जाके रखो, है ना। पानी बीच में अगर एग्जाम में पी रहे हो तो कोई बात नहीं, लेकिन सिर्फ गला गीला करने के लिए पियो, इतना भी नहीं कि वॉशरूम जाना पड़े, कोई बात नहीं, ठीक है। पहली बात तो तीन घंटे एग्जाम पता नहीं चलता, ना प्यास लगती है ना भूख लगती है, कुछ भी नहीं लगता। थोड़ा हल्का लाइट खाना खा के जाइए, नींद भी ना आए, कोई दिक्कत ना हो। दूसरी चीज़ क्लियर हो गई। दूसरी तीसरी चीज़ कौन सी याद रखनी है, तीसरी चीज़ आपको ध्यान देनी है, हमेशा ध्यान रखिए इस बात का कि देखो आप अच्छे हो, ये वाली बात आपको पता है, है ना, लेकिन दूसरा कैसा जो हमारे पास बैठा है वो कैसा हमें नहीं पता। तो क्या करना है कि आपको मतलब सामने वाले पे जो आपके बगल में बैठा है, आपके कोई पीछे बैठा है, कोई क्या होता है कि आवाज़ लगा रहे होते हैं कि हाँ यार आवाज़ लगा रहा है, उसने आवाज़ दे दी, हम देख रहे हैं पीछे कि हाँ भाई बता क्या हेल्प करनी है तेरी। अब पहली बात तो आपके पास टाइम नहीं होगा। दूसरी चीज़, अगर आप हेल्प करने की सोच रहे हो तो अक्सर क्या होता है, ये होता है कि आप हेल्प कर रहे हो, आपको पकड़ लेगा टीचर। तो आप किसी, आपको हेल्प से मतलब ही नहीं है भाई। जो, जो बंदा पढ़ के नहीं आया, जो अपनी हेल्प नहीं कर रहा, वो तुम्हारी हेल्प, तुम्हारी हेल्प मांग रहा है, तो आप उसकी हेल्प मत करो। आपको हेल्प अपनी करनी चाहिए। बोलते हैं सबको कि हेल्प करनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे एग्जाम टाइम पे मैं कहना चाहूँगा कि नहीं, आपको पहले अपना करना है। एग्जाम में भले ही फ्रेंड हो चाहे कोई भी हो, आपको अपने ऊपर वो करना है, क्योंकि आपका कॉम्पिटिशन पीछे वाले से भी आगे वाले से आपका कॉम्पिटिशन हर बंदे से है, ठीक है, हर बच्चे से आपका कॉम्पिटिशन होने वाला है, ठीक है। तो इन बातों का याद रखना है। उसके बाद एक और चीज़ क्या होता है कि जैसे कुछ लिख रहा होता है टेबल पे या डेस्क पे कुछ लिख रहा होता है, तो उन डेस्क वगैरह को चीज़ों को पहले ही देख लो। पहले ही जब आप बैठने जा रहे हो, ये हर डेली एग्जाम जब भी दोगे तो आपको क्या करना है कि जब एग्जाम देने जा रहे हो तो आपको डेली देखना है कि चेक करना है कि यहाँ पर कुछ है तो नहीं, या फिर आपके पॉकेट में कोई, अ, मतलब पर्ची या कुछ रह तो नहीं गया है। भाई I know intention किसी का नहीं होगा चीटिंग करने का, और कोई करना भी मत, है ना। फालतू में क्या होता है कि अभी किसी ने मतलब क्या कहते हैं न्यूज़ आई थी कि जेल भी हो सकती है या फिर आपको आपकी ट्वेल्थ पूरी ख़राब कर देंगे। तो निडर होकर एग्ज़ाम को देना है without any tension, cool mind. जिसको भी मानते हो मानो, नाम लो, पेपर दो अच्छे से, एग्ज़ाम दो अच्छे से, जिसको भी अपना आइडियल मानते हो उसको देखो। अभी क्या है कि अभी मतलब सुबह तक या सुबह आपका दो बजे एग्ज़ाम होने वाला है, तो उससे पहले आप बारह बजे से पहले पूरा अच्छे से प्रिपेयर हो जाओ। फिर एग्ज़ाम से एक या डेढ़ घंटे पहले आपको कुछ नहीं पढ़ना, आपको माइंड फ्रेश रखना है अपना। जितना ज़्यादा हम क्या कहते हैं, हम रूम में घुस रहे होते हैं, रूम में घुसने से पहले ही पढ़ रहे हैं, हमने अवतार खोल ली उसमें से पढ़ रहे हैं, विद्या खोल ली, क्वेश्चन बैंक खोल ली उसमें से पढ़ रहे हैं। नहीं, दिमाग में क्या होगा, सब मतलब घुल मिल जाएगा, जो पुराना होगा वो भूल जाओगे, जो अभी पढ़ोगे वो दिमाग में रहेगा बस हॉल में जाने से पहले। नहीं, आपको क्या करना है, बारह बजे या सवा बारह, साढ़े बारह, इससे पहले ही सारा कंप्लीट कर लो। उसके बाद में माइंड फ्रेश हो जाओ, फ्री हो जाओ बिल्कुल ए टू जेड, क्योंकि हिंदी है, हिंदी मातृभाषा है। हाँ, I know over confidence में हिंदी में मार्क्स कम आ जाते हैं, लेकिन नहीं, आपने जो पढ़ा है बहुत अच्छे से तैयारी की है आपने, अपने ऊपर सेल्फ मतलब एक सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है ना, वो अपने ऊपर रखो। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं रखना, सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है। अपने आ, मतलब अपने पूरे तजुर्बे को लगा दो, अपने पूरे एक्सपीरियंस को लगा दो कि आपको एग्जाम में क्या क्या करना है, कैसे कैसे करना है, ठीक है। ओवर चीज़ें नहीं करनी है, कोई मार्कर, कोई क्या कहते हैं स्केच वगैरह, कोई इन सब चीज़ों का यूज़ नहीं करना है ज़्यादा लेखन वेखन में। आपकी राइटिंग जैसी है आपको बहुत अच्छे से धीरे धीरे उसको क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। पेपर में क्वेश्चंस को मत लिखो कभी भी, है ना। क्वेश्चंस को, क्वेश्चन उत्तर का पहले का दूसरे का क्या है तो उसको, उसको लिख दो, लेकिन पूरे क्वेश्चन को लिख देते हैं, उसमें टाइम वेस्ट मत करो, आपको टाइम बहुत कीमती है, है ना। पेन, पेंसिल, रबड़, शॉर्पनर, जितना भी सारा सामान है अपना लेके जाओ, किसी और पर डिपेंडेंट बिल्कुल भी मत रहो। दो पेन कम से कम एक्स्ट्रा रखो, है ना। ब्लू पेन अगर ले आ रहे हो तीन पेन रखो। अगर हाँ भाई पेन में हेल्प कर दो किसी की, किसी को बताने में नहीं, लेकिन कोई ऐसा रह जाता है जो पेन नहीं लाता या फिर पेन किसी का ख़राब हो जाता है, उसके लिए हेल्प के लिए रखो, अपने लिए भी रखो और दूसरे के लिए भी रखो, तो कोई बात नहीं, पेन तो ठीक है, है ना, क्योंकि वो काम में आता है भाई, वो चीज़ तो सही रहती है। तो आपको बस चीटिंग वगैरह कुछ नहीं करनी, मोटिवेट रहना है विदाउट एनी टेंशन। एग्ज़ाम बहुत अच्छा करके आएगा, रॉकिंग हो सबके सब। और सबसे पहली बात, all the best to all of you my Avengers. आपको ज-, आपको ज़रूरत नहीं है, आपको मुझे मोटिवेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप अपने आप में मोटिवेटेड हो। ये आपकी ज़िंदगी का पहला बोर्ड है और आखिरी भी है। ट्वेल्थ के बाद बोर्ड नहीं होने वाला, और आप टेंथ में बोर्ड दिया नहीं है, तो ये आपका पहला है और आखिरी है। तो जब एग्ज़ाम दे रहे हो और बैठ रहे हो, लिखना शुरू कर रहे हो, एग्ज़ाम में ये सोच के लिखना कि पहला है और आखिरी है, ये चांस किसी को नहीं मिलने वाला दोबारा। अपनी परसेंटेज आपके हाथ में है, कैसा करोगे, जैसा करोगे वैसा भरोगे। पॉजिटिव माइंड के साथ, स्माइल के साथ एग्ज़ाम को स्टार्ट करना, एग्ज़ाम को एंड करना, सोचना मत, ओवर थिंकिंग मत करना, और मेन बात अटैम्प्ट करना, सब कुछ अटैम्प्ट करना। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा होता इसमें क्या करें, लेकिन उसमें कुछ वर्ड्स ऐसे आपको मिलेंगे कि हाँ इस वर्ड का आपको मतलब पता होगा। अगर उसका आंसर नहीं आता, उसके बारे में जितना आता है सब छाप दो। हिंदी है, किसी के पास इतना टाइम नहीं है जो पढ़ेगा, ठीक है, किसी के पास इतना टाइम नहीं होने वाला है, थोड़ा बहुत पढ़ते हैं ठीक है, वो जज कर लेते हैं, समझ में आता है उनको बच्चा कैसा है, लेकिन आप अपना कर्तव्य पूरा करो। स्टेप वाइज में दो नंबर का एक नंबर मिलेगा, मिलेगा। हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट करना है, हंड्रेड परसेंट। टाइम को मैनेज करना है, वॉच को देखते रहना है, राइटिंग्स बिल्कुल इंप्रूव के साथ में लिखनी है, अच्छी से लिखनी है, because first impression last impression होता है। स्टार्टिंग में तो राइटिंग सबकी अच्छी होती है, एंड में बेकार हो जाती है, मेरी भी हो गई थी। उसको मैनेज करना है, जो गलतियाँ की हैं उन्हें बता रहा हूँ कि वो गलतियाँ आप ना करें। तो all the best all of you. कोई भी दिक्कत है, कोई भी परेशानी है, मुझे बताओ, कमेंट करो। डीमोटिवेट हो रहे हो, कमेंट करो, बताओ। अपने पास मत रखो, अपने पास रखोगे जो पढ़ रहे हो वो भी नहीं पढ़ पाओगे अच्छे से। तो विदाउट एनी टेंशन पेपर दो, पेपर की तैयारी करो, कुछ नहीं मिल रहा बता देना, सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। अगर कुछ भी रह गया या कुछ समझ में नहीं आ रहा और फिर उस जल्दी जल्दी में वो हाइपर हाइपरनेस हो रही है, टेंशन हो रही है कि यार कैसे करेंगे एग्ज़ाम, कैसे होगा, नहीं, ठीक है? बिल्कुल भी नहीं ओवर थिंकिंग मत करना। ओवर थिंकिंग क्या करती है, हमारी जो खुशी होती है उसको और ले ले जाती है। तो ओवर थिंकिंग बिल्कुल भी मत करना। एग्ज़ाम होगा, बहुत ज़्यादा मस्त होगा, बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है, ठीक है? आप ही लोग कहेंगे कि एग्ज़ाम बहुत अच्छा हुआ भैया, ठीक है? So all the best all of you my Avengers, see you soon, जल्दी मिलेंगे और एग्ज़ाम में रॉक करना। Good bye guys.